नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम जानेंगे GDS TO MTS 2024 syllabus के बारे में। दोस्तों, आपको जैसे पता ही है कि GDS to MTS postal exam 21 जुलाई को होना है। दोस्तों, उसमें क्या-क्या सिलेबस रहना है, कौन-कौन से टॉपिक्स में से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, पिछली वीडियो जो हमारी एग्जाम पैटर्न के बारे में थी, उसमें हमने जाना था कि हमारा एमटीएस के लिए दो पेपर होने हैं, पेपर वन, पेपर टू। दोस्तों, पेपर वन जो कि सौ मार्क्स का होएगा, जिसमें से आपको से पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा, टोटल आपका सौ मार्क्स का पेपर होगा, पेपर वन। दोस्तों, जो कि आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा, जिसमें आपकी मेरिट बनेगी। और दोस्तों, पेपर टू पचास मार्क्स का होगा, जो कि आपका लैंग्वेज टेस्ट होगा। और दोस्तों, यह पेपर पेपर टू क्वालिफाई नेचर का होगा, आपने इसको सिर्फ क्वालिफाई करना है, इसमें आपकी मेरिट बनेगी। दोस्तों, आज हम जानते हैं GDS TO MTS syllabus के बारे में। दोस्तों, GDS TO MTS syllabus दो पार्ट में डिवाइड किया है, पार्ट ए और पार्ट बी। दोस्तों, पार्ट ए में से आपसे तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि दो मार्क्स के होंगे, मतलब कि आपका साठ मार्क्स का पेपर पार्ट ए से आएगा और चालीस नंबर का, चालीस मार्क्स का पेपर आपका पार्ट बी में आएगा। दोस्तों, पार्ट ए में दो पार्ट हैं, पोस्ट ऑफिस गाइड वन और दोस्तों postal manual volume five. Post office guide part one में से आपसे तेईस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कौन-कौन से टॉपिक हैं? Organisation of the department, type of post office, business hours, payment of postage, stamp, stationery, general rules of packing, sealing, posting, method of address, post box, post bags, duty of letter box open, official postal article, prohibited postal article, product and service. इसमें से आपसे तेईस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा, टोटल फोर्टी सिक्स मार्क्स का पेपर आपका इस टॉपिक में से आएगा। और दोस्तों, सात क्वेश्चन आपके पोस्टल मैनुअल वॉल्यूम फाइव में से पूछे जाएंगे, जिसमें डेफिनेशन होती है। सात क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा, टोटल चौदह मार्क्स का पेपर पोस्टल मैनुअल वॉल्यूम फाइव से आएगा। और दोस्तों, अब हम डिस्कस करते हैं पार्ट बी, जिसमें से आपसे बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और दो मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा, टोटल चालीस मार्क्स का पार्ट बी में से आएगा। और दोस्तों पार्ट बी में दस क्वेश्चन आपके जीके के होंगे और दस क्वेश्चन आपके मैथ के होंगे। दस क्वेश्चन जो जीके के हैं उसका सिलेबस क्या है? Indian geography, civics, general knowledge, Indian culture, freedom struggle, ethic and moral study. और दोस्तों इसमें से दस क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन दो मार्क्स का, टोटल बी मार्क्स का आपका जीके में से पेपर आएगा। उसके बाद हम दस क्वेश्चन आपके मैथ यानी कि बेसिक अर्थमेटिक में आएंगे, जिसमें है topic BODMAS, percentage, profit loss, simple interest, average, time and work, time and distance, unitary method. दोस्तों जहां आप दो टॉपिक और ऐड कर लें, एक स्क्वायर और एक ट्रायंगल, जिसमें से आपसे क्वेश्चन पूछे जाती हैं। तो दोस्तों मैथ में से हमारे दस क्वेश्चन हो गए, हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का, टोटल बीस मार्क्स। दोस्तों इस तरह हमने जान लिया पोस्ट ऑफिस गाइड वन में से तेईस क्वेश्चन और पोस्टल मैनुअल फाइव में से सात क्वेश्चन, टोटल तीस क्वेश्चन बन गए जो दो मार्क्स के होंगे। तो, तो दोस्तों पार्ट ए में से साठ मार्क्स का बन गया। और दोस्तों पार्ट बी में से जिसमें जीके और मैथ आती है उसमें से चालीस नंबर का पेपर होगा, टोटल आपका सौ मार्क्स का पेपर होगा जो कि आपका कॉम्पिटिटिव होगा। और पार्ट टू में दोस्तों आपसे लैंग्वेज टेस्ट लिया जाएगा जो पचास मार्क्स का होगा, जो कि क्वालिफाई नेचर होगा, जिसमें आपने सिर्फ क्वालिफाई करना है। इसलिए अगर आप 2024 में GDS TO MTS exam दे रहे हैं, इस वीडियो को ध्यान से देखना है और इसका आपने एक पेज पे सिलेबस उतार लेना है और उसकी तैयारी करनी है। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है और इसी तरह की और वीडियो आप देखना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।